Hello everyone, welcome back to your own channel the Edu Excel and e learning platform. जैसा कि आप जानते हो चैनल के बारे में किस तरीके से क्लासेस अपलोड हो रही है, चाहे आप करंटली इलेवेंथ रेगुलर में हैं या आप ट्वेल्थ रेगुलर में हैं, किसी भी स्ट्रीम में, चाहे तो आपकी स्ट्रीम पी सी एम हो, चाहे तो आपकी स्ट्रीम पी सी बी हो, तो मैं आपको बता दूं कि चैनल पर रोज ही इलेवेंथ की क्लासेस भी अपलोड की जा रही हैं और ट्वेल्थ की क्लासेस भी अपलोड की जा रही हैं। अगर आप इलेवेंथ रेगुलर में हो या इलेवेंथ में हो किसी भी स्ट्रीम में, पी सी एम या पी सी बी, तो रोज आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथमेटिक्स की क्लासेस मिलती हैं, जिनका शेड्यूल कुछ इस तरीके से है कि अगर आप चैनल पर आते हो और चैनल पर आने के बाद आप देखोगे कि वहां पर दो तरीके की प्लेलिस्ट है। एक प्लेलिस्ट आपको नीट के नाम से मिलेगा और एक प्लेलिस्ट आपको J double E mains A M U B Tech के नाम से मिलेगा। अगर आप नीट वाले प्लेलिस्ट में देखोगे बच्चों तो वहां पर आपको जो क्लासेस मिलेंगी वो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की होंगी, और अगर आप ए एम यू बीटेक और जे डबल ई मेंस वाली प्लेलिस्ट में आओगे तो वहां पर आपको जो क्लासेस मिलेंगी वो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स की मिलेंगी। एज अ मैथमेटिक्स मेंटोर मैं आपको ये बता दूं कि इस बात का बहुत अच्छे से मैंने ख्याल रखा हुआ है कि जब कोई भी स्टूडेंट टेंथ से इलेवेंथ की तरफ आता है तो टेंथ की मैथमेटिक्स में और इलेवेंथ की मैथमेटिक्स में there is a huge gap. उस गैप को कैसे फिल करना है, कैसे आपकी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करनी है, क्योंकि जितनी स्ट्रॉन्ग आपकी फाउंडेशन होगी उतनी ही आसानी से आप ट्वेल्थ के बाद किसी भी पर्टिकुलर एंट्रेंस को क्रैक कर पाओगे। तो इस बात का बहुत अच्छे से ख्याल रखा गया है। उसी तरीके से इसी बात को ध्यान में रख के मैं लेक्चर सीरीज अपलोड कर रहा हूं। अगर मैं बात करूं तो लेक्चर सीरीज की, तो हमारा इलेवेंथ की मैथमेटिक्स अलग चल रही है और ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स अलग चल रही है। इलेवेंथ की मैथमेटिक्स में काफी चैप्टर हमने कवर कर लिए और अगर हम बात करें ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स की, तो ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स में मैंने आपको मैट्रिसेस चैप्टर से स्टार्टअप कराया था। मैट्रिसेस चैप्टर मैंने पूरा डिटेल में पढ़ाया हुआ है। फिर हमने सेकंड चैप्टर क्लास ट्वेल्थ का डिटरमिनेंट स्टार्ट किया, डिटरमिनेंट चैप्टर हमने पूरी डिटेल में पढ़ा, और अब फाइनली हमने स्टार्ट किया है क्लास ट्वेल्थ का third chapter, that is inverse trigonometric function. अगर आप मेरी मैट्रिसेस और डिटरमिनेंट वाली क्लासेस देखोगे तो ये श्योरिटी मैं आपको देता हूं कि आपका बेसिक फाउंडेशन बिल्कुल स्ट्रांग हो जाएगा और लास्ट तक, यानी क्लास जो आखिरी क्लास है मैट्रिसेस और डिटरमिनेंट की, वहां तक पहुंचने पे आप एडवांस लेवल के Question, अच्छे लेवल के Question भी लगा पाओगे। अगर मैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की बात करूं तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का ये चौथा लेक्चर है, लेक्चर नंबर फोर। तीन लेक्चर हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें पहला लेक्चर में मैंने आपको इनवर्स किन फंक्शन का डिफाइंड होगा ये बताया, और लास्ट टू लेक्चर्स में हमने six basic inverse trigonometric function पढ़ लिए, sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, sec inverse x, cosec inverse x और कॉट इनवर्स एक्स। इनका डोमेन क्या होता है ये देख लिया, इनका रेंज क्या होता है ये देख लिया, और इनका ग्राफ कैसा दिखता है हमें इस बात की पूरी क्लैरिटी है। तो अगर आपने वो लास्ट थ्री लेक्चर्स नहीं देखे तो पहले प्लीज वो जाकर के देख लीजिए, क्योंकि वो आपका बेसिक है, वो क्लियर है तो पूरा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आगे क्लियर हो जाएगा। आज का जो हमारा लेक्चर है part number four, lecture number four, उसमें बेटा दो बातें हम करने वाले हैं। वो दो बातें कौन सी होंगी? एक बात तो एक चीज तो हम क्वेश्चंस परफॉर्म करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे, और दूसरी चीज आज की क्लास में हम प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे। ठीक है, कल तक का कॉन्सेप्ट हमने जितना पढ़ लिया उस कॉन्सेप्ट से जो भी चार से पांच सवाल हो सकते हैं वो क्वेश्चंस डिस्कस करना है, और दूसरी बात हमें प्रॉपर्टीज करनी है। तो मैं टाइम को वेस्ट ना करते हुए थोड़ा सा अपने बारे में बता दूं। मेरा नाम है Zaid Anwar, I am your mathematics mentor at this particular platform, जो इलेवेंथ के लिए, ट्वेल्थ के लिए, एएमयू बीटेक के लिए आपको पढ़ा रहे हैं और पढ़ाते हुए लगभग सात से आठ साल का एक्सपीरियंस हो चुका है। मैंने diploma in mechanical engineering pass out किया हुआ है from Aligarh Muslim University. I am graduated from the Institution of Engineers India, और सेम इंस्टीट्यूशन से मैं चार्टर्ड इंजीनियर भी हूं और सेम इंस्टीट्यूशन का मैं एसोसिएट मेंबर भी हूं। मेरे बारे में और जानने के लिए you can search me on Google as well as on YouTube as the best teacher of the quantitative aptitude in Aligarh. वहां आपको मेरे बारे में फर्दर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आते हैं हम lecture number four I T F inverse trigonometric function का Question नंबर वन। ओके, तो मेरे साथ क्वेश्चन भी परफॉर्म आप साथ में करते जाओगे क्योंकि बेसिक आइडिया बच्चों मैंने आपको दे दिया है। ओके, तो हम बात करते हैं पहले सवाल की जो हमें करना है। Find the domain, this is your question number one. Find the domain, find the domain and range, find the domain and range. हमें डोमेन भी देखनी है और रेंज भी देखनी है। फंक्शन है fx is equal to fx is equal to tan inverse tan inverse log base four by five five x square minus eight x plus four, five x square minus eight x plus four. ठीक है, इस फंक्शन का हमें डोमेन और रेंज देखना है क्या होगा। ठीक है, तो इसको देखेंगे बच्चों, पहले हम इसको फोकस में ला रहे हैं। ठीक है, five x square minus eight x plus four, पहले इसको फोकस में लाते हैं। और यहां आप देख पा रहे हो कि अगर मैं अगर मैं इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन को देखूं five x square minus eight x plus four, तो यहां दो बातें ऑब्जर्व करने वाली है कि अगर मैं इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालता हूं, that is b square minus four a c, तो discriminant will be equal to minus eight का square minus four a c, four into five into four, d will be equal to eight eight जा sixty four, four five जा twenty, two four जा eight, eighty, and discriminant will be equal to सोलह। डिस्क्रिमिनेंट आ रहा है हमारा माइनस का सिक्सटीन, ठीक है। तो clearly we can observe that we can observe that बच्चों, दो चीजें हम अगर ऑब्जर्व करें वो क्या है, एक तो डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू निगेटिव है, discriminant is less than zero, और जो हमारी जनरल फॉर्म होती है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की a x square plus b x plus five, इसमें आप देख पा a x square plus b x plus c, इसमें आप देख पा रहे हो, इसमें बच्चों आप देख पा रहे हो कि a की वैल्यू फाइव है, यानी a is greater than zero,
नहीं पाएंगे तुम्हारे पापा ले भी तो नहीं पाएंगे। गिलास पानी कहाँ गया? अच्छा ये कल लेके आओ तुम पहले अपना नोटबुक, कल तारीफ भी कर दूंगा तुम्हारा। अब बुक जरूर लेके आना, पढ़ाई लिखाई कर नहीं रही है घर पे।
कितनी उसमें तो मैं salary
a is greater than zero है ना, a is equals to five है, ठीक है।
टू फिफ्टी पे हुई।
दो चीजें मैंने ऑब्जर्व करी, five x square minus eight x plus four से दो चीजें ऑब्जर्व करी कि a x square plus b x plus c से अगर इसको कंपैरिजन में लाता हूं तो एक तो a की वैल्यू फाइव है, मतलब a is greater than zero, और डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव में।
next month में परसेंट
अगर ये दोनों बातें हैं, अगर ये दोनों बातें हैं कि डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव में और a की वैल्यू हमारी बड़ी है जीरो से, तो आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन से ये बात जानते हो कि अगर मैं डोमेन की बात करूं
हाँ वो तो वो तो एक हो जाएगी तो हफ्ते में चलो। तो कल की वो पूरे सवा दो घंटे का जो तीन क्लास हो जाएगी सीधी सी।
आपका कॉलम बनाया जाएगा।
तो इसका मतलब मैं इसे डोमेन दे सकता हूं माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी।
ठीक, जब तक वो पढ़ पाएंगे मैं पढ़ा।
ये आ गया हमारा इस पर्टिकुलर Question का डोमेन, ठीक है।
ये केक किस खुशी में था?
क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आए, देखा डिस्क्रिमिनेंट हमारा लेस देन जीरो यानी नेगेटिव है, जीरो से छोटा, और a is positive, मतलब this is true, this is true for all value of x, x की सारी वैल्यू के लिए, इसीलिए इसका डोमेन माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी।
गम में।
डोमेन की बात तो हमें समझ में आ गई, डोमेन आ गया। अब मैं बात करता हूं बच्चों रेंज की, ठीक है। इसको मैं पास रखता हूं, ये मेरा डोमेन आ गया,
काटो इसमें।
ठीक है, ये मेरा डोमेन आ गया, इसको मैं संभाल के रखता हूं, यहां पर डोमेन आ चुका है। अब मैं बात करता हूं रेंज की। रेंज के लिए लेट लेट मैं मान लेता हूं कि ये E है मेरा, है ना, E will be equal to five x square minus eight x plus four, ठीक है, this is my E। मैं अब बात करता हूं रेंज की। ये बेटा मैं किसकी बात कर रहा हूं, रेंज।
ठीक है, E will be equal to five x square minus eight x plus four. Okay, इसको ध्यान से देखेंगे, दो बातें, एक तो E minimum और E maximum, E minimum और E maximum. तो E minimum कब होगा, आप जानते होंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन से कि E minimum का मतलब हो गया माइनस डी बाई फोर है, यानी इसका मिनिमम वैल्यू का formula minus d by four है। D हमारा ऑलरेडी है माइनस सिक्सटीन और फोर ए, अब देखो d हमारा माइनस सिक्सटीन था और फॉर्मूले में माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, है ना। फोर ए का मतलब हो गया फोर फाइव जा ट्वेंटी, ठीक है, ए की वैल्यू फाइव थी, this is four four जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ई मैक्सिमम इंफिनिटी होगा, ठीक है। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन से हम जानते हैं कि ई मिनिमम का formula minus d upon four a और ई मैक्सिमम इंफिनिटी, यानी ये फोर बाई फाइव और इंफिनिटी, यानी E E belongs to belongs to E belongs to four by five comma infinity. इतनी बात हमारे समझ में आ गई है, क्योंकि E की मिनिमम वैल्यू हमारे पास फोर बाई फाइव है और E की मैक्सिमम वैल्यू हमारे पास इंफिनिटी है, तो E belongs to four by five comma infinity. अब अगर मैं ये लॉग भी ले लूं, यानी log base four by five E, ठीक है, क्योंकि E तो मेरा सिर्फ ये माना है ना, अब मुझे पूरे फंक्शन का रेंज बताना है, लॉग भी ले लूं तो लॉग फोर बाई फाइव ई का मतलब हो गया, ये बन गया हमारा माइनस इंफिनिटी कॉमा वन, ठीक है। फोर बाई फाइव बेस है, फोर बाई फाइव से ये वाला फोर बाई फाइव कैंसिल हो रहा है, माइनस इंफिनिटी कॉमा वन। लेकिन इसमें आप देख पा रहे हो कि लॉग के साथ हमारा टेन इनवर्स भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो टेन इनवर्स वाले की जब हम देखेंगे, जब मैं टेन इनवर्स वाले की देखूंगा तो tan inverse log base four by five e, यानी अगर मैं टेन ले लेता हूं, ठीक है, दिस, तो ये बिलोंग्स टू ये बिलोंग्स टू माइनस इंफिनिटी होगा पाई बाई टू पे। माइनस इंफिनिटी किस पे होता है, पाई बाई टू पे, और वन किस पे होता है हमारा, पाई बाई फोर पे। ये सुनो, ये सुनो, और बल्कि इंफिनिटी माइनस है तो माइनस पाई बाई टू पे होगा, क्योंकि नाइंटी पे तो हमारा not define होता है ना, टेन पाई बाई टू पे हमारा क्या होता है, not define होता है। आपको ध्यान आ रहा होगा लास्ट लेक्चर्स में ये सारी चीजें पढ़ाई है। और अगर tan pi by two pi by two से थोड़ा सा बढ़ाते हैं या थोड़ा सा घटाते हैं तो इन्फिनिटी आएगा निगेटिव का, ये चीज पढ़ाई थी लास्ट लेक्चर में। तो उससे मुझे क्लियर हो गया कि भाई कि भाई मेरा जो माइनस इन्फिनिटी है वो टेन कब देता है माइनस पाई बाई टू पे, और वन कब देता है, वन कब देता है फोर्टी फाइव पे, पाई बाई फोर पे। तो रेंज मेरी आ गई, रेंज मेरी इस फंक्शन की आ गई, range will be equal to minus pi by two से पाई बाई फोर तक। तो इस Question की हमें डोमेन और रेंज पूछी थी, this is our required result. Range भी है मेरे पास और मेरे पास डोमेन भी है। उम्मीद है क्लैरिटी आ गई होगी कि हमारी रेंज है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई फोर तक। Let us move on question number two, but उससे पहले please pause the video and note it down, इसको नोट करेंगे समझ करके, ठीक है, जल्दी से इसको नोट करिए। Question नंबर टू पे आते हैं। Okay, let us move on question number two. Question number two देखेंगे। Let us move on question number two. Question number two is if if two sine inverse three by five, two sine inverse three by five is equals to cos inverse x, cos inverse x, then find the value of x, find the value of x. two sine inverse three by five is equals to cos inverse x, then find the value of x. इस तरीके की सारी प्रॉब्लम्स बेहद इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी में बोर्ड्स के लिए, और जेईई मेंस और एएमयू बीटेक के अगर आप Question उठाओगे तो ये सवाल तो मैं नहीं बोल रहा आएगा या आते हैं, लेकिन जो सवाल आते हैं उसमें इस कॉन्सेप्ट का यूज बहुत होता है, ठीक है। तो ये मैं लिख दे रहा हूं, this type of problem are very important, this type of problems, this type of problems are very important. इस तरीके की प्रॉब्लम्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगी for A M U B Tech, J E E mains और एएमयू बोर्ड, ठीक, सॉरी फॉर ट्वेल्थ बोर्ड्स। अब कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट इसके पीछे क्या काम करता है उसको जरा ध्यान से समझेंगे। Let let sine inverse three by five equal to x, बहुत ध्यान से समझेंगे। Let sine inverse three by five is equal to x, ठीक है। मैंने क्या करा, मैंने ये जो sine inverse three by five है इसको मैंने x मान लिया, ठीक है। अगर मैं sine inverse three by five को x ले लिया है तो मैं क्या ये लिख सकता हूं अगला step, sine x is equals to three by five, ठीक है, sine inverse three by five को x माना है तो sine x will be equals to three by five. अच्छा x की वैल्यू तो हमें फाइंड करनी है, तो एक काम करते हैं थीटा ले ले रहे हैं, वो ज्यादा सॉलिड है। ठीक है, तो मैं ले ले रहा हूं let sine inverse three by five is equals to theta. X भी ले सकते हो लेकिन x पूछा है इस वजह से नहीं ले रहा। तो क्या मैं ये लिख सकता हूं कि sine theta equals to three by five? See the concept carefully, important है, सी the concept carefully, बहुत ही ध्यान से समझेंगे बेटा इस तरीके के question. Twelfth board A M U B Tech J double E mains important है। ठीक है, क्या करना है कि सबसे पहले ये जो sine inverse three by five है इसको मैंने थीटा मान लिया, you can take y also. अब अगर sine inverse three by five theta है तो can I say can I say sine theta equal to three by five. Sine theta मेरा कितना है, थ्री बाई फाइव है। अब इसको बहुत ध्यान से अगर देखें तो मेरा पास sine theta equals to three by five आ चुका है। ठीक है, और अगर मैं अगर मैं ये वैल्यू ऊपर पुट कर दूं, ये जो मैंने माना है इसको ऊपर पुट कर दो, तो two sine inverse three by five है, तो two sine inverse three by five क्या है, theta, two theta equal to cos inverse x आ गया, two theta equal to cos inverse x आ गया। ठीक है, इसको sine inverse three by five को ऊपर पुट कर दिया theta, two theta equal to cos inverse x आ गया। अब बात को बहुत ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे कि अगर इस cos को मैं इधर लाऊं, इस cos को मैं इधर लाऊं तो x will be equal to cos two theta हो जाएगा, है ना। अगर मैं इस cos inverse को इधर ले जाऊं तो x is equal to cos two theta हो जाएगा। और आप इलेवेंथ क्लास से जानते हो कि cos two theta is equals to cos square theta minus sine square theta या one minus two sine square theta लिख सकते हैं, है ना। तो मैं cos two theta को क्यों ना इस इलेवेंथ वाली बात से जो मैंने इलेवेंथ में सीखी है उससे मैं लिख लूं cos two theta is one minus two sine square theta, x will be equal to one minus two into sine theta का whole square and sine theta is three by five, three by five का whole square, x will be equal to one minus three three जा नाइन, नाइन टू जा eighteen, five five जा twenty five, x will be equal to पच्चीस माइनस अट्ठारह सात, सात बाई पच्चीस। x मांग रहा था सात बाई पच्चीस, हमारा आंसर आ गया, सवाल तो सॉल्व हो गया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज देखो इस स्टेप में, मैंने बोला था two theta equal to cos inverse x है, तो cos को इधर ले जाएंगे, इधर ले जाएंगे तो x is equal to cos two theta आ जाएगा, ठीक है। Cos को इधर ले जाने से ये जो cos to theta बना, cos को इधर ले जाने से ये जो cos to theta बना, हर बार अपनी मर्जी से cos इधर नहीं आ सकता। ये क्यों हुआ समझो। Cos inverse x का मतलब होता है x belongs to minus one comma one. भाई हाँ या ना? भाई कल की क्लास में हमने पढ़ा इसको कि हमारा जो cos का डोमेन होता है, जो हमारा cos का डोमेन होता है वो क्या होता है, cos का डोमेन होता है हमारा माइनस वन कॉमा वन। तो ये इस रेंज में ही आना चाहिए। चलो मैं एक और Question के साथ इस बात को आपको समझाता हूं। अभी आप सिर्फ इतना समझ लो कि ये जो cos हम इधर लेकर के आए है ना, ये मैंने बोला cos इधर ले लो, two theta equal to cos inverse x है, cos इधर आ जाएगा तो x is equal to cos two theta. ये अपनी मर्जी से नहीं लेते हैं, इसकी वजह होती है, आगे मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो x की वैल्यू आ गई सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। तो उम्मीद है ये Question भी आपको समझ में आ गया होगा। Please pause the video and note it down. इसके बाद Question नंबर थर्ड पे आते हैं। Question number third, question number third में देखेंगे find the domain of, find the domain of, domain बताना है, okay, f x is equals to sine inverse x minus three by two, sine inverse x minus three by two minus log base ten, minus log base ten four minus x. इसका हमें डोमेन बताना है। ओके, तो Question आपके सामने है कि हमें डोमेन बताना है sine inverse x minus three by two minus log base ten four minus x. Okay, minus या प्लस लगा हुआ है तो दोनों को अलग अलग देखेंगे। सबसे पहले मैं इतना पार्ट अगर देखूं, ये देखूं, तो ये साइन इनवर्स समथिंग है। कल परसों की क्लास में हमने पढ़ा था कि साइन का डोमेन जो है वो माइनस वन से वन होगा, यानी x साइन का जो डोमेन है वो माइनस वन से वन होगा, ये पढ़ा था। यानी ये x minus three upon two belongs to minus one से वन, भाई हाँ या ना। ये साइन देखो, बेसिक जब तक नहीं देखोगे लेक्चर नंबर वन टू तब तक ये चीज क्लियर नहीं हो पाएगी, है ना। ये हमने पढ़ा था कि साइन इनवर्स का डोमेन माइनस वन से वन होता है। अब ये बोला x minus three by two है, तो x minus three by two belongs to minus one comma one. X minus three, ये टू जब इधर जाएगा तो टू वन जा टू, टू वन जा टू, ये बनाएगा। ये माइनस थ्री जब ब्रैकेट के अंदर जाएगा तो minus two plus three is one और two plus three is five. Clear है बात? माइनस थ्री इधर जाएगा, प्लस थ्री हो गया, plus three minus two is one, plus three plus two is five. तो एक हमारे पास ये आ गया x की वैल्यूज, इक्वेशन नंबर वन। ठीक, लॉग में अगर आते तो इससे मतलब है लॉग को कभी भी निगेटिव वैल्यू नहीं दे सकते, यानी four minus x is greater than zero. ठीक है, लॉग फंक्शन की ये खास बात है कि वो निगेटिविटी इंक्लूड नहीं करता। You can't give negative value to log. Okay, log को निगेटिव वैल्यू ना दे सकते, यानी ये जो लॉग के अंदर है फोर माइनस एक्स, ये should be greater than zero, zero से बड़ा होगा, पॉजिटिव होगा, निगेटिव नहीं हो सकता। इसका मतलब four is greater than x, यानी जो x है वो फोर से छोटा होगा, x जो है वो फोर से छोटा होगा। This is equation number two, ठीक है, this is equation one, one से फाइव होगा, this is four से छोटा होगा। On combining on combining equation one and two, अगर मैं इक्वेशन वन और टू को कंबाइन करके देखूं तो यहां बोल रहा हूं x one से फाइव होगा, यहां बोल रहा हूं चार से छोटा होगा। इसका मतलब x belongs to one comma four, ठीक है। This is what, this is the domain of the function, जो हमसे पूछ रहा है कि भैया इसका जो डोमेन होगा वो वन कॉमा फोर होना चाहिए। उम्मीद है क्लैरिटी आ गई होगी, बेसिक से और कुछ नहीं। तो इसका डोमेन बच्चों वन कॉमा फोर होना चाहिए। तो इसको नोट कर लीजिए, वीडियो पॉज करके एक एक करके फंक्शन देखा है, पहले साइन इनवर्स देखा है फिर लॉग देखा है। जल्दी से इसको नोट करेंगे फिर आगे बात करते हैं।
Okay, तो let us move on question number four. Let us move on question number four. Question number four देखेंगे। Question number four, if cos inverse x, if cos inverse x plus cos inverse y plus cos inverse z is equals to three pi. If cos inverse x plus cos inverse y plus cos inverse z equals to three pi, then find, then find, then find x to the power two zero two one plus y to the power two zero two one plus z to the power two zero two one plus six upon plus six upon x to the power two zero two two plus y to the power two zero two two plus z to the power two zero two two, ठीक है, plus six upon x to the power two zero two two, y to the power two zero two two, z to the power two zero two two. Options are options are five, option number B is minus one, option number C is one, and option number D is data is insufficient. Data is insufficient. Option number D is data is insufficient. ये जो हमारा Question नंबर फोर है, one of the most important question. आप मैथ्स की जेई लेवल की या आप एएमयू बीटेक के लास्ट ईयर के पेपर्स अगर उठाते हो या आप जेईई मेंस लेवल की कोई भी किताब उठाते हो तो आपको इस बेस इस पैटर्न पर बेस्ड बहुत सारे Question मिल जाएंगे। हो सकता है यही मिल जाए, है ना, या हो सकता है ऐसा दिखने वाला लेकिन पूछा कुछ और हो। मैं पैटर्न की बात कर रहा हूं, वन ऑफ the, इसको मैं लिख देता हूं, one of the most important pattern, one of the one of the most important pattern. मतलब जितने आप जिन जिन बुक में इस तरीके के सवाल देखोगे आईटीएफ से, उसमें बहुत रिपीट होने वाला और इंपॉर्टेंट पैटर्न है, ठीक है। अलग अलग बुक्स में अलग अलग मेथड्स दिए हुए हैं। एक मेथड मैं भी आपको सिखाऊंगा और समझ में आएगा आपको, चमक जाएगा। मेथड क्या है बहुत ध्यान से समझेंगे।
जो पूछ रहा है उस पर फोकस ना करके जो दिया हुआ है उस पर फोकस करते हैं, ठीक है। अगर मैं सॉल्यूशन की बात करता हूं, अगर मैं सॉल्यूशन की बात करता हूं तो ये जो दिया हुआ है cos inverse x plus cos inverse y plus cos inverse z equals to three pi, ठीक है। और मैं एक हिंट भी देता हूं आपको, इस तरीके के पैटर्न का सॉल्यूशन का हिंट होता है। हिंट क्या है कि आप आप मैक्सिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू निकालो या आप मिनिमम वैल्यू निकालो। बच्चों हमेशा याद रखना, इस तरीके के पैटर्न को सॉल्व कैसे करते हैं ये आपको बहुत सी किताबों में मिल जाएगा। या तो आप मैक्सिमम वैल्यू देखो या मिनिमम वैल्यू देखो। मैक्सिमम देखनी है या मिनिमम देखनी है Question खुद बताएगा, लेकिन यही दो अप्रोच होंगे, या तो मैक्सिमम वैल्यू देखो या मिनिमम वैल्यू देखो। फॉर एग्जाम्पल कि ये जो मेरा cos inverse x plus cos inverse y plus cos inverse z equals to three pi है, ये कब पॉसिबल है? This is possible, this is possible when when cos inverse x, cos inverse y, cos inverse z are on their are on their maximum। ये तभी पॉसिबल है जब cos inverse x, cos inverse y, cos inverse z अपनी मैक्सिमम वैल्यू पर हो। मैंने हिंट क्या दिया था, या तो मैक्सिमम वैल्यू देखते हैं या मिनिमम वैल्यू। तो ये जो स्टेटमेंट है cos inverse x plus cos inverse y plus cos inverse z equals to three pi, ये सिर्फ और सिर्फ तभी पॉसिबल होगा अगर cos inverse x, cos inverse y, cos inverse z equals to three pi, तभी पॉसिबल होगा अगर ये तीनों अपनी मैक्सिमम पर हो, मैक्सिमम वैल्यू पर हो। यानी cos inverse cos inverse pi equals to cos inverse pi, cos inverse pi या cos inverse one, है ना, क्योंकि ये हो गया one of the most important. अब ये हो गया हमारा cos अपनी मैक्सिमम वैल्यू पर, तो इनकी मैक्सिमम वैल्यू पाई होती है ना, यानी cos inverse x पाई हो जाए, cos inverse y भी पाई हो जाए और cos inverse z भी पाई हो जाए, ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी, है ना। पाई जो है वो cos की मैक्सिमम वैल्यू है, इससे ऊपर नहीं आ सकता। तो ये तभी पॉसिबल है अगर cos inverse x पाई हो जाए, cos inverse y पाई हो जाए और cos inverse z पाई हो जाए, ठीक है। और अगर cos inverse x पाई हो गया तो x की वैल्यू माइनस वन, अगर cos inverse y पाई हो गया तो y की वैल्यू माइनस वन, है ना, देख पा रहे हो, y की वैल्यू माइनस वन अगर cos inverse z pi हो गया तो z की वैल्यू भी माइनस वन, भाई यस और नो, है ना। इस तरीके के Question करने की अप्रोच ही यही है कि आपको मैक्सिमम वैल्यू या फिर मिनिमम वैल्यू को लेना होता है। ओके, अब ये जो cos inverse x plus cos inverse y plus cos inverse z is equal to three pi है, ये तभी पॉसिबल है जब ये तीनों अपने मैक्सिमम पर हो, मैक्सिमम वैल्यू पर हो। अब cos inverse x की मैक्सिमम वैल्यू होती है पाई, तो या तो cos inverse x is equal to pi, cos inverse y equals to pi और cos inverse z is equals to pi। ये पाई कब होते हैं? जब x is equal to minus one, y equal to minus one और z is equals to minus one है। ठीक है, तो आ गया कि भाई x is equals to minus one आ गया, y equal to minus one आ गया, z equals to minus one आ गया। अब एक छोटी सी बात, माइनस की पावर अगर ऑड है तो नेगेटिव ही आता है, अगर माइनस की पावर इवन है तो पॉजिटिव आता है। ये ब्लॉक हम जानते हैं क्लास नाइन टेंथ से। ठीक, x minus one आया, माइनस वन की power two zero two one which is odd, मतलब नेगेटिव आंसर आएगा। ये आ गया हमारा माइनस का वन। ये टू जीरो टू वन भी ऑड है, माइनस वन की पावर ऑड, ये भी आ गया हमारा माइनस का वन। ये z minus one है और टू जीरो टू वन हमारा ऑड है, ये भी आ गया हमारा माइनस वन। ठीक है, इधर आते हैं, ये two zero two two even है, तो जब माइनस वन की पावर इवन होगी तो पॉजिटिव आएगा, यानी ये पॉजिटिव आ गया प्लस वन, ये पॉजिटिव आ गया प्लस वन, ये भी पॉजिटिव आ गया plus one, one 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 एक दो तीन, तीन हो गया, यानी ये लिखा हुआ है प्लस छह बाई तीन। ठीक है, minus one minus one minus one minus three plus three two जा six minus three plus two हो गया माइनस का वन, यानी इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। तो उम्मीद है क्लैरिटी आ गई होगी। इस तरीके के Question के लिए कॉन्सेप्ट याद रखिएगा कि या तो मैक्सिमम वैल्यू से स्टार्ट करते हैं या मिनिमम वैल्यू से स्टार्ट करते हैं। Please pause the video and note it down.
अब हमारे ये चार बेसिक Question हो चुके हैं जिससे हमें एक आइडिया आ गया है, ठीक है। स्टार्टअप हमने लिया था यहां से, तो ये हमने इसका डोमेन और रेंज देखा, ठीक है, एक बेसिक आइडिया हो चुका है। फिर हमने यहां देखा x की वैल्यू फाइंड करना, इस तरीके की प्रॉब्लम इंपॉर्टेंट होती है। फिर हमने डोमेन देखा इसका, और लास्ट में हमने इस तरीके के Question देखा। तो एक आइडिया ले चुके हैं जितना बेसिक पढ़ा है। अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज पर, ठीक है। Properties of properties of inverse trigonometric function, ठीक है। जो हमारा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में डिस्कशन करेंगे। पहली प्रॉपर्टी मैं आपके सामने बताऊंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बेहद प्रॉपर्टी, कि sine inverse x plus cos inverse x is equals to pi by two होता है, या फिर या फिर tan inverse x plus cot inverse x cot inverse x equals to pi by two होता है, या फिर या फिर sec inverse x plus cosec inverse x is equals to pi by two होता है। इसको बहुत ध्यान से देखेंगे कि ये हमारा पाई बाई टू होता है। Sine inverse x plus cos inverse x is equals to pi by two, tan inverse x plus cot inverse x is equals to pi by two, sec inverse x plus cosec inverse x is equals to pi by two. बात समझ में आई हमारे? ये पूरी ही क्या प्रॉपर्टी नंबर वन है? Yes, this is our property number one. बल्कि मुझे अभी बॉक्स में नहीं बंद बंद करना चाहिए, एक इंपॉर्टेंट बात रह गई। यहां पर आप देखोगे कि x belongs to minus one comma one बच्चों, ठीक है, क्योंकि इसका जो डोमेन है साइन और कॉस का माइनस वन कॉमा वन। यहां पर x belongs to real number R दे सकते हो। सेक इनवर्स और कोसेक इनवर्स कल की क्लास में पढ़ा है, इनके डोमेन सेम होते हैं, यानी इसको आप दे सकते हो x belongs to minus infinity comma minus one union one comma infinity, ठीक है। ये कल की क्लास में पढ़ाया है मैंने। साइन इनवर्स एक्स और कोसेक इनवर्स एक्स का डोमेन सेम होता है minus one comma one, tan inverse x का कॉट इनवर्स एक्स का real number, sec inverse x cosec inverse x को लास्ट क्लास में पढ़ाया है कि x belongs to minus infinity comma minus one union one comma infinity. तो ये हमारी property number property number one है, बेहद इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है और बहुत यूज होने वाली प्रॉपर्टी है। This is property number one. ये हमारी है प्रॉपर्टी नंबर वन, इसको नोट करेंगे। ये पूरी प्रॉपर्टी नंबर वन है। साइन का रिलेशन कॉस के साथ, टेन का रिलेशन कॉट के साथ, सेक का रिलेशन कोसेक के साथ। क्या जी? Sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two, tan inverse x plus cot inverse x is equal to pi by two, sec inverse x plus cosec inverse x is equal to pi by two. जब साइन और कॉस की बात होगी तो x belongs to minus one comma one, जब टेन और कॉट की बात होगी then x belongs to real number, जब सेक और कोसेक की बात होगी तो कल ही लास्ट क्लास में पढ़ाया कि सेक इनवर्स एक्स का और कोसेक इनवर्स एक्स का डोमेन सेम होता है, that is minus one comma sorry infinity comma, है ना, minus infinity comma minus one union one comma infinity. अब इसका मतलब क्या है, मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं ताकि क्लैरिटी आ जाए। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैंने बोला sine inverse one by two plus cos inverse one by two, ये सेम होने चाहिए दोनों इनपुट, तो इसका आंसर पाई बाई टू ही आएगा। चेक कर लो, साइन वन बाई टू किस पे देता है? थर्टी पे, thirty is pi by six, ये मेरा पाई बाई सिक्स है, और ये देता है किस पे? सिक्सटी पे, that is pi by three. ठीक है, इसको सॉल्व जब करोगे तो this is six pi two pi three pi by six, three pi by six is what? Pi by two. तो ये हम ऑलरेडी बोल रहे थे कि sine inverse x plus cos inverse x कितना आएगा? पाई बाई टू ही आएगा। जैसे एक और let us take एक और एग्जांपल कि अगर मैं बोलूं sine inverse root three by two plus cos inverse root three by two equals to, अब ये पाई बाई टू ही आएगा, चेक कर लो, रूट थ्री बाई टू ये होता है पाई बाई सिक्स पर, ठीक है, पाई बाई सिक्स पर क्यों, पाई बाई थ्री पर होता है, पाई बाई थ्री पर, और ये होता है तुम्हारा पाई बाई सिक्स पर, और pi by three plus pi by six अभी करके दिखाया पाई बाई टू है। एक इंपॉर्टेंट बात, अगर मैं ये बोल रहा हूं sine inverse four plus cos inverse four, तो ये पाई बाई टू के इक्वल नहीं होगा, क्योंकि भाई माइनस वन से वन तक वैलिड है, ये तुमने फोर डाल दिया, ठीक है, तो ये वैलिड नहीं होगा, याद रखिएगा अंडर the domain काम करेगा। तो पहली प्रॉपर्टी हमारी उम्मीद है समझ में आ गई होगी, sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two होता है, tan inverse x plus cot inverse x is equal to pi by two होता है, और sec inverse x plus cosec inverse x is equal to pi by two होता है। साइन और कॉस के केस में जो x है वो बिलोंग करना चाहिए minus one comma one, tan और कॉट के केस में x belongs to real number, और सेक और कोसेक के केस में x belongs to minus infinity comma minus one union one comma infinity. ये प्रॉपर्टी नंबर वन है। मैं एक काम करता हूं, नेक्स्ट स्लाइड पर इसको प्रूफ करके दिखा दे रहा हूं, बाकी दोनों इसी के जैसी है, मेन इसको प्रूफ करके दिखा दे रहा हूं, बट उससे पहले please pause the video and note it down, जल्दी से इसको नोट करेंगे।
Okay, अब मैं पहली प्रॉपर्टी का प्रूफ ले ले रहा हूं ताकि आपको एक क्लैरिटी आ जाए। We have to prove we have to prove कि sine inverse x plus cos inverse x equals to pi by two होगा, equals to pi by two होगा अंडर the range की x belongs to minus one comma one. इसको हमें प्रूफ करना है, ठीक है, इसको हमें प्रूफ करना है, बहुत ध्यान से समझेंगे। तो प्रूफ करने के लिए let let sine inverse x equals to theta, ठीक है, मैंने क्या मान लिया कि साइन इनवर्स एक्स जो है वो मेरा थीटा है, ठीक है। अगर sine inverse x is equals to theta मैंने मान लिया है तो क्या मैं बोल सकता हूं कि x is equals to sine theta, x is equals to sine theta? बिल्कुल बोल सकता हूं। और आप जानते हो, आप जानते हो क्या जानते हो, we know, मैं यहां लिख देता हूं, we know, हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि sine ninety minus theta equals to cos theta होता है, और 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 cos ninety minus theta equals to sine theta होता है। ये तो हम टेंथ से ही जानते हैं, ठीक है, we know that, हम ये जानते हैं। यानी x is equals to sine theta की जगह, sin theta की जगह I can put cos pi by two, cos pi by two minus theta, cos pi by two minus theta. अब एक छोटी सी बात ध्यान दिलाता हूं, cos को जब इधर ले जाएंगे ना, इधर इधर ले जाएंगे तो ये cos inverse x यानी ये बनेगा cos inverse x is equals to, और ये रह जाएगा pi by two minus theta. ये अगला स्टेप है। Cos को जब इधर ले जाएंगे तो ये बनेगा cos inverse x is equals to pi by two minus theta. पहले अगर आपको याद हो, मैं याद दिलाता हूं, मैंने पहले पढ़ाया था और कहा था आगे बताऊंगा, इस चीज को आगे बताऊंगा। किस चीज को अभी याद दिला रहा हूं, कहां गया, इस चीज को मैंने कहा था आगे बताऊंगा, वो चीज क्या थी, two theta equals to cos inverse x. हाँ हाँ, ये जो था कि मैंने बोला था कॉस को इधर ले जाएंगे, तो वो वही चीज आगे बता रहा हूं, यही सिनेरियो मैं आपको अब समझाता हूं। देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये जो कॉस को इधर ले जाना है जिससे ये कॉस इनवर्स बन रहा है, है ना, कि भाई इस स्टेप के बाद आपने बोला, इस स्टेप के बाद आपने क्या बोला कि सर सर कॉस को इधर ले आओ, मैं ले आया, मैं लिख दिया कॉस इनवर्स एक्स लिख दिया मैंने, ये हो गया pi by two minus theta. Cos को इधर नहीं ला सकते हमेशा, है ना, कब लाएंगे, जब ये इसके डोमेन में आ रहा हो। जैसे बच्चों आप जानते हो ना कि x belongs to minus one comma one, क्योंकि x तुम्हारा डोमेन है, x तो तुम्हारा डोमेन है ना भाई, डोमेन क्या होता है माइनस वन कॉमा वन, और थीटा आउटपुट है यानी ये रेंज है, यानी थीटा बिलोंग्स टू रेंज हमारी बिलोंग करती है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। बहुत ध्यान से समझना मेरी बात, देखो क्लैरिटी आ जाएगी यहां से, इसको मैं संभाल के रख देता हूं यहां पर, ठीक है, बहुत ध्यान से समझना। अगर x की बात करें तो x हमारा डोमेन है यानी माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी, और थीटा रेंज आउटपुट है, तो रेंज जो होती है इसकी वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। अब देखो ये क्या लिखा हुआ है, ये माइनस थीटा, यानी इसको अगर मैं माइनस थीटा बनाऊं, इसको अगर मैं माइनस थीटा बनाऊं तो ये माइनस यानी ये हो जाएगा प्लस पाई बाई टू, ये हो जाएगा माइनस पाई बाई टू, यानी कोई फर्क नहीं पड़ा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू ही रहा, कोई फर्क नहीं पड़ा, ध्यान से देखना। और इसमें पाई बाई टू को ऐड कर दूं, ये बनाना है, पाई बाई टू को ऐड कर दूं, तो अगर मैं पाई बाई टू को इसमें ऐड कर दूंगा तो अंदर भी पाई बाई टू ऐड हो जाएगा, pi by two minus pi by two zero, और pi by two plus pi by two यानी pi by two plus pi by two हो जाएगा two pi by two, two से टू कैंसिल पाई। ये देख रहे हो, ये आ रहा है हमारा जीरो से पाई, जीरो से पाई इंटरवल में pi by two minus theta की वैल्यू आ रही है, यानी क्योंकि ये इसमें आ रहा है इस वजह से ऐसा कर सकते हैं। इस बात, आज के लेक्चर की सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है, आगे दिखेगी ये चीज, अभी तो नहीं दिख रही होगी, आगे दिखेगी क्या कि ये जो कॉस को इधर लाना है, कॉस को ये जो इधर लाए हो जिससे ये कॉस इनवर्स एक्स हो गया, ये क्यों लाए हैं, क्योंकि ये pi by two minus theta इसमें लाई कर रहा है। ठीक है, चलो अब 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 क्या करें, sine inverse x is equal to theta, this is equation number one, cos inverse x is equal to pi by two minus theta, this is equation number two. अगर मैं ऐड कर देता हूं फर्स्ट एंड सेकंड को, पहली और दूसरी इक्वेशन अगर ऐड कर दूं तो साइन इनवर्स एक्स क्या मिलेगा, sine inverse x plus cos inverse x is equal to theta plus pi by two minus theta, ये कैंसिल आउट हो गया, यानी sine inverse x plus cos inverse x is equals to pi by two आ गया, जो हम प्रूफ करना चाह रहे थे। इसी को तो प्रूफ करना चाह रहे थे, तो ये रहा इसका प्रूफ। इसी तरह से tan inverse x plus cot inverse x is equals to pi by two और sec inverse x plus cosec inverse x is equals to pi by two को प्रूफ कर सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह से। तो प्रॉपर्टी नंबर वन कर ली, प्रॉपर्टी नंबर वन का प्रूफ दिखा दिया। अब एक Question कर लेते हैं प्रॉपर्टी नंबर वन पे ताकि हमें क्लैरिटी आ जाए। उससे पहले please pause the video and note it down, जल्दी इसको नोट करेंगे। ओके, तो इस पर हमने प्रॉपर्टी देख ली, प्रूफ देख लिया। अब एक Question देख लेते हैं। फाइंड the Question है प्रॉपर्टीज पर, प्रॉपर्टीज बेस्ड पर है ना। Question नंबर ये वन तो नहीं, Question ऑलरेडी करा चुके हैं। Question देख रहे हैं, find the range, find the range, find the range of the following function, find the range of the following function, find the range of the following function. Function क्या है? Fx is equal to sin inverse x plus cos inverse x plus tan inverse x. Find the range of the following function, sin inverse x, cos inverse x, sin inverse x, cos inverse x और tan inverse x plus, ठीक है। इसकी हमें रेंज फाइंड करनी है। देखो एक बहुत ही तगड़ा चीज बताता हूं मैं आपको। आपने बोला सर इसमें दिक्कत क्या है? कोई दिक्कत नहीं है। आपने स्टार्ट करा, आपने कहा सर फंक्शन है f x is equal to sine inverse x plus cos inverse x plus tan inverse x. मैंने कहा हाँ फंक्शन तो यही है। आपने कहा sir we know that, we know that हम जानते हैं प्रॉपर्टी नंबर वन कि sine inverse x plus cos inverse x is equals to pi by two होता है।
आपने कहा सर ये बात अभी अभी आपने पढ़ाई है, हम जानते हैं कि sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two होता है। मैंने कहा हाँ। तो आप बोले सर इसका मतलब f x is equal to sine inverse x plus cos inverse x की जगह, इसकी जगह I can write pi by two plus tan inverse x, है ना। मैंने कहा हाँ भाई बात तो सही है, बात तो तुम्हारी बिल्कुल सही है। अब तुमने बोला sir now focus on tan, tan की सर रेंज फाइंड करनी है ना, रेंज फाइंड करनी है। तो तुमने बोला सर रेंज जो है ना, रेंज जो है ना टेन की, टेन की जो रेंज है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होती है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होती है, इंक्लूड नहीं करता ये। मैंने कहा हाँ। मैंने कहा तुम्हें कैसे पता? तो तुम बोले आपने ही पढ़ाया लास्ट लेक्चर में कि भाई टेन इनवर्स एक्स को देखोगे तो जो एक्स है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू जाएगा, ये रेंज है टेन की। मैंने कहा बात तो ठीक है। अब अब बच्चों ये टेन इनवर्स एक्स की रेंज है, ठीक है, ये प्लस पाई बाई टू और हो रहा है इसमें, tan inverse x plus pi by two. तो मैंने कहा ठीक है पाई बाई टू प्लस कर देते हैं टेन इनवर्स एक्स में, तो इधर भी प्लस हो जाएगा pi by two minus pi by two zero, और pi by two plus pi by two two pi by two, two से टू कैंसिल पाई। और आपने मुझे आंसर दे दिया सर रेंज आ गई जीरो से पाई, ये आंसर दे दिया। या अगर ये एमसीक्यू टाइप है तो ये ऑप्शन नंबर ए है, आप इसे मार्क करिए। ज्यादातर लोगों का अप्रोच ये होता है बेटा ये गलत है, ये गलत है, this is wrong one. कहीं आपको मिस्टेक नहीं दिख रही होगी, बिल्कुल ऐसा लग रहा होगा बिल्कुल परफेक्ट सॉल्यूशन है, ठीक है। अब मैं एक बात समझाता हूं, while solving while solving range problems range problems keep the domain of the function, keep the keep the domain of the function, keep the domain of the function in your mind, in your mind. ये क्या है? This is आज की टिप, आज की टिप, आज की टिप, आज की टिप। क्या है टिप? टिप क्या दिया आपने? टिप को जरा मतलब खूबसूरत सा लिख रहे हैं, मैथ्स पढ़ा रहे हैं ना। टिप अच्छा लग रहा है, मजा नहीं आया, मजा क्यों नहीं आ रहा? ये साइन ज्यादा अच्छा है, है ना। आज की टिप क्या है? आज की टिप कि while solving range problems keep the domain of the function in your mind. Range वाली प्रॉब्लम्स अगर कैलकुलेट कर रहे हो तो फंक्शन का डोमेन अपने दिमाग में रखो। क्या मतलब है सर आपका? क्या हमने ये गलत करा था? अप्रोच क्या गलत थी? ना, बिल्कुल सही थी। शुरुआत मैं भी ऐसी करूंगा। आपने लिखा f x is equal to sine inverse x plus cos inverse x plus tan inverse x। मैंने कहा बात सही है। आपने कहा सर ये प्रॉपर्टी यूज करनी है कि sine inverse x plus cos inverse x की जगह लिखना है पाई बाई टू। मैंने कहा हाँ मैंने ही तो पढ़ाया है, sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two होता है, लिख दो pi by two plus tan inverse x। क्या प्रॉब्लम है? बिल्कुल सही है, यहां तक बात सही है, क्योंकि tan inverse x sine inverse x और cos inverse x के साथ जुड़ा हुआ है तो इसकी रेंज बड़े ध्यान से देखेंगे माइनस वन कॉमा वन के हिसाब से। क्या भाई cos और साइन के लिए तो x belong कर रहा है माइनस वन कॉमा वन, इसका तो डोमेन यही है, है ना। अब इसका होता है tan का minus pi by two pi by two, वो नहीं होगा। आप बोलोगे सर tan inverse x का, tan inverse x जो है ना वो बिलोंग करेगा, ये होता है tan inverse x का, लेकिन हम इसका इन दोनों के हिसाब से देखेंगे। While solving the range problem keep the domain of the function in your mind. इन दोनों की डोमेन अपने दिमाग में रखेंगे, इन दोनों की डोमेन है ये। अब देखो इन दोनों की डोमेन ये होने की वजह से माइनस वन टेन किस पे देता है, माइनस पाई बाई फोर पे, और वन टेन किस पे देता है, पाई बाई फोर पे। बहुत ही ध्यान से समझना इस कॉन्सेप्ट को भाई। ये जो रेंज है ना minus pi by two comma pi by two tan की, वो नहीं लेंगे, क्योंकि जब हम रेंज की प्रॉब्लम कैलकुलेट करते हैं तो हम इसको दिमाग में रखते हैं कि डोमेन ऑफ the function हमारे दिमाग में होनी चाहिए। अब साइन इनवर्स एक्स और कॉस इनवर्स एक्स का domain minus one comma one है, तो इसके हिसाब से होगी। माइनस वन टेन इनवर्स किस पे देता है, माइनस पाई बाई फोर पे, और वन किस पे देता है, पाई बाई फोर पे। बढ़िया बात है। अब यहाँ टेन इनवर्स एक्स के साथ पाई बाई टू जुड़ा हुआ है, तो पाई बाई टू जोड़ोगे तो ये हो जाएगा pi by two plus tan inverse x, सही है। तो पाई बाई टू इधर जुड़ा है तो इधर भी जुड़ जाएगा, minus pi by four plus pi by two, minus pi by four plus pi by two, ये हो गया four minus pi, two two जा four, two pi, two pi minus pi is pi, ये तो आ गया मेरा पाई बाई फोर, ये तो आ गया मेरा पाई बाई फोर, और पाई बाई फोर में भी जुड़ जाएगा, पाई बाई टू है ना, पाई बाई फोर में भी जुड़ जाएगा पाई बाई टू, तो ये हो गया फोर पाई, टू टू जा four, two pi, two pi pi three pi, तो ये आ गया हमारा थ्री पाई बाई फोर। ये आ गया pi by two plus inverse x, यही फंक्शन था। तो ये रेंज होगी, यानी इसकी जो रेंज फाइनली मैं कंक्लूड कर रहा हूं वो ये कर रहा हूं, range will be equals to pi by four comma three pi by four, pi by four comma three pi by four, this is our range. ये जो ऑप्शन होगा आपका उसको मार्क करोगे तो इस बात को याद कर लेना, ये तो ये आंसर गलत है, ये नहीं होगा। While calculating range problem we keep the domain in our mind, domain को अपने दिमाग में रखते हैं। तो मैंने आपको करा दिया यहां पर प्रॉपर्टी, उसका प्रूफ और उस पर बेस्ड एक Question, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, अभी तो टाइम है, हम्म एक प्रॉपर्टी की और बात कर लेते हैं, ठीक है, बस लास्ट है। एक और प्रॉपर्टी समझते हैं, बट उससे पहले please pause the video and note it down, ठीक है। Okay, let us move on property number two. Property number two बस लास्ट है, बाकी फिर नेक्स्ट उसमें कराएंगे। प्रॉपर्टी नंबर टू, इसको और समझ लेते हैं क्या है। देखो देखो अगर अगर तुमने साइन इनवर्स के अंदर माइनस एक्स डाल दिया और टेन इनवर्स के अंदर भी माइनस एक्स डाल दिया और कोसेक इनवर्स के अंदर भी माइनस एक्स डाल दिया, ये तीनों तुम्हें माइनस का एक्स माइनस का एक्स सॉरी ये तीनों तुम्हें माइनस का साइन इनवर्स एक्स, माइनस का टेन इनवर्स एक्स और माइनस का कोसेक इनवर्स एक्स आंसर करेंगे। यानी ये माइनस बार जंप मार जाएगा, माइनस का टेन इनवर्स एक्स, माइनस बार जंप मार जाएगा, माइनस बार जंप मार जाएगा। लेकिन लेकिन अगर तुमने cos inverse x, cos inverse minus x, और कॉट इनवर्स माइनस एक्स और सेक इनवर्स माइनस एक्स। यानी अगर तुमने कॉस, कॉट और सेक के अंदर माइनस एक्स डाल दिया तो ये pi minus cos inverse x answer देगा, ये भी pi minus cot inverse x answer देगा, ये भी pi minus sec inverse x answer देगा। This is property number two. याद करने का तरीका आसान है, साइन, टेन और कोसेक। देखो साइन और कोसेक तो एक दूसरे के उल्टे ही होते हैं, ठीक है, टेन, इनको माइनस दोगे, भोले वाले फंक्शन है, माइनस को बाहर फेंकेंगे और आंसर दे देंगे minus sine inverse x, minus tan inverse x, minus cosec inverse x. Cos, cos का उल्टा सेक और कॉट, इनको अगर माइनस दिया तो ये pi minus cos inverse x, pi minus cot inverse x और pi minus sec inverse x answer देंगे। इसको आप दो स्लॉट में याद करोगे, इसको अलग स्लॉट बना लो, याद करना है, और इसको अलग स्लॉट बना लो, ये भी आपको याद करना है। This is property number two. तो उम्मीद है आसान है, समझ में आ गई होगी। बस अब मैं अब मैं एक काम करता हूं, एक इस वाले बॉक्स का इसका प्रूफ करके दिखा दे रहा हूं, एक इस वाले बॉक्स का इसका प्रूफ करके दिखा दे रहा हूं, बस इतना तो बनता है, ठीक है। तो उससे पहले इसको नोट कर लो, फिर आगे बात करते हैं। ओके, तो पहले मैं इसको प्रूफ कर देता हूं, इसको प्रूफ कर देता हूं, ठीक है। तो टू प्रूफ टू प्रूफ हमें प्रूफ क्या करना है कि कि साइन इनवर्स के अंदर माइनस एक्स अगर डालोगे तो माइनस बाहर कर देगा और साइन इनवर्स एक्स आंसर दे देगा। पहली बात हमें ये प्रूफ करनी है, ठीक है। ये वाली आइडेंटिटी, पहली वाली माइनस साइन इनवर्स एक्स दे देगा, ठीक है। चलो तो प्रूफ करते हैं, प्रूफ करते हैं। लेट, अप्रोच तो आप जानते ही हो, इसको थीटा मान रहा हूं। Let sine inverse minus x is equals to theta, ठीक है। एल एच एस वाला जो है sine inverse minus of x is equals to theta मान लिया। अब इसको मैं लिख सकता हूं minus x is equals to sine theta, minus x is equals to sine theta. Sine inverse minus x is equals to theta है, तो I can write minus x is equals to sine theta, okay. और x is equals to minus का साइन थीटा लिख सकता हूं, ठीक है, लिख सकते हैं। ट्रिगो में ये पढ़ चुके हैं, कि साइन को अगर माइनस थीटा दिया तो ये माइनस साइन थीटा दे देता है। ट्रिगो में पढ़ चुके हैं, साइन को अगर माइनस थीटा दिया तो ये माइनस साइन थीटा दे देता है ट्रिगो। तो माइनस साइन थीटा दे रहा है मतलब साइन को माइनस थीटा ही दिया होगा, हम्म साइन को माइनस थीटा ही दिया होगा। इस बात से इसको रख लेते हैं कहीं, ट्रिगो में हमने ये पढ़ा था, ठीक है। अच्छा, अब क्या इस साइन को इधर ले जाकर, क्या इधर ले जाकर ऐसा लिखा जा सकता है, sine inverse of x is equal to minus theta. Check करना पड़ेगा, कैसे चेक करेंगे भाई? X belongs to minus one comma one और थीटा आउटपुट है, theta belongs to minus pi by two से पाई बाई टू, ठीक है, ये है माइनस थीटा। तो अगर मैं माइनस थीटा ले लूं तो यहां माइनस प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, यानी कोई फर्क नहीं पड़ रहा, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू, हाँ उसी रेंज में है तो ले सकते हैं। Sine inverse x is equal to minus theta आ गया। एक इसको देखो, this is equation number two, और एक आ, इसको देखो, this is equation number one, ठीक है। From equation number one and equation number two, equation one और टू से थीटा मैं इधर ला सकता हूं, ये माइनस साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो थीटा थीटा बराबर, यानी इससे मैं बोल सकता हूं sine inverse minus x will be equal to, ये हो जाएगा माइनस का साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। तो वन और टू से हमने इसको प्रूफ कर दिया। इसी तरीके से साइन प्रूफ हो गया, कोसेक प्रूफ हो जाएगा, और इसी तरीके से टेन प्रूफ हो जाएगा। तो इसको नोट कर लीजिए। तो सेम तरीके से ये प्रूफ, सेम तरीके से ये प्रूफ। अब मैं इस ब्लॉक का इसको प्रूफ और कर देता हूं कि cos inverse of minus x is equal to pi minus cos inverse x, but उससे पहले आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक है, जल्दी से please pause the video and note it down. Okay, अब इसको और देख लेते हैं। टू प्रूफ टू प्रूफ कि अगर तुमने कॉस के अंदर माइनस एक्स डाला तो वो pi minus cos inverse x देगा, ये वाली प्रॉपर्टी।
Cos के अंदर अगर माइनस एक्स डाला cos inverse के तो वो pi minus cos inverse x देगा, इसको प्रूफ कर दे, ठीक है। तो तो लेट लेट मान लेते हैं इसमें भी कि cos inverse minus x is equals to theta है, ठीक है। एल एच एस वाली साइड से शुरुआत करिए कि cos inverse minus x is equals to theta है, ठीक है। Now I can write it as minus x is equals to cos theta है और x will be equals to minus का cos theta है, ठीक है। अब माइनस cos theta तब आएगा जब cos pi minus theta होगा। ये बात चमकी या नहीं चमकी? माइनस cos theta तब आएगा जब cos pi minus theta होगा, तभी तो माइनस cos theta आया होगा। बढ़िया है। इस cos को इधर लाकर क्या मैं cos inverse x is equals to pi minus theta लिख सकता हूं, हाँ या ना? Let us check. Cos है, x belongs to minus one comma one, sine वाली होता है डोमेन तो, बट थीटा रेंज इसका माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू नहीं होता, जीरो से पाई होता है। कॉस है, साइन मत समझ लेना, रेंज इसका जीरो से पाई होता है। अब यहां पर मेरा माइनस थीटा है, तो अगर मैं माइनस थीटा ले लेता हूं तो माइनस पाई और जीरो, पाई का निगेटिव माइनस पाई, जीरो का जीरो, और पाई इसमें अगर ऐड कर देता हूं, अगर मैं इसमें पाई ऐड कर देता हूं तो पाई माइनस पाई जीरो और जीरो और पाई पाई, तो देखो वापस से यही आ गया, पाई माइनस थीटा भी जीरो से पाई, इसी रेंज में लाई कर रहा है, इस वजह से हाँ ले सकते हैं, ठीक है। चलो अब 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 क्या अब क्या अब क्या, ये हो गया इक्वेशन नंबर वन, ठीक है है ना, ये हो गया इक्वेशन नंबर वन भाई, ओहो। और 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 इसको लिख सकते हैं theta equal to pi minus cos inverse x, या उल्टा लिख ले रहा हूं वरना तुम कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। इसको लिख ले रहे हैं pi minus cos inverse x equal to theta, चलेगा, pi minus cos inverse x is equal to theta. Equation one और टू को देखें अगर, by equation one and two, तो ये भी थीटा ये भी थीटा, मतलब cos inverse minus x की value pi minus cos inverse x आ चुकी है, hence hence we proved it, और ऐसे ये प्रूव हो गया।
ये प्रूफ हो गया तो फिर कॉट और सेक भी प्रूफ हो जाएगा। उम्मीद है बढ़िया तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा। हमने प्रॉपर्टी देखी, दो बॉक्स, एक एक बॉक्स का प्रूफ यहां पर आपको दे दिया है, तो उम्मीद है क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का पार्ट नंबर फोर। कल बात करेंगे आगे पार्ट नंबर फाइव में। आपका सिलेबस इलेवेंथ का भी और ट्वेल्थ का भी मैं पूरा यहां पर कराऊंगा, ये आपसे वादा है। एकाएक चीज यहां पर होगी, बेसिक से शुरू करा था, थोड़ा मीडियम लेवल पर आ गए और इसको एडवांस तक पहुंचाएंगे, सारा सिलेबस कराएंगे। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आप नंबर ऑफ Question हम लोगों से ज्यादा चाहते हो, डी पी टी और पी पी टी किसी भी फॉर्म में, टेस्ट सीरीज चाहते हो मेरे साथ या और टीचर्स के साथ लाइव इंटरेक्शन चाहते हो, एडुएक्सेल का पार्ट बनना चाहते हो, तो आप अभी भी पार्ट हो, we are family. But अगर आप लाइव इंटरेक्शन चाहते हो, टेस्ट सीरीज किसी पर्टिकुलर इंटरेस्ट को टारगेट कर रहे हो, तो हमारे क्लासेस ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में हमारे बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, आप उन्हें परचेज कर सकते हो। और अगर परचेज करना नहीं चाहते, आपको यही सफिशिएंट लग रहा है, तो यहां भी आपका सिलेबस तो हम लोग एटलीस्ट पूरा कराएंगे ही, आपसे वादा है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा इसको शेयर कीजिए। Thank you very much.